हेलो दोस्तों, welcome to Mahesh Guruji class. तो चलो आज सॉल्व करते हैं could versus would. ये दोनों ही काफी कंफ्यूजिंग मॉडल है, क्योंकि कभी तो प्रेजेंट में चले जाते हैं, कभी पास्ट में। जैसे कि देखो, जिस वाक्य में, जिस सेंटेंस में could लगा होगा वो अर्थ या तो ऐसे देगा अंत में सका या सकता था, सकती थी, या फिर सकता हूं। अब बहुत से लर्नर्स को नहीं पता कि जो could है, अब देखो सबको पता है कि could can का पास्ट है, लेकिन could present की बात भी करता है, तो ये प्रेजेंट पास्ट दोनों के लिए सेम। अगर would की बात करें तो would गागी गे, जो कि विल बताता है, सेल बताता है। अब ये गागी गे तो बोलता है, लेकिन ये प्रेजेंट में बोलता है, ये बहुत बड़ी बात है। फिर ये होता, आता, जाता इस तरह ही बोलता है, और फिर ये ता था ती थी इस तरह से ही बोलता है, जैसे कि पास्ट इंडिफिनिट टेंस में था थी ते आता है, इसमें भी आता है। कहने का मतलब है could और would एक नए लर्नर को काफी परेशान कर देते हैं। पता है क्यों? कभी तो प्रेजेंट में, कभी पास्ट में और फ्यूचर भी दिख रहा है। और भैया मेरा तो एक ही उसूल है, जैसे मैं टीचर हूं, अगर आपको सीख गए, जान गए ना, तो लर्नर्स को सरल शब्दों में बता दो, बिना उनको कंफ्यूजन में डाले हुए। और हमारे क्लास में हमेशा ऐसा ही होता है। तो आज की वीडियो में, आज की क्लास में इनका सॉल्यूशन आराम से हो जाएगा। बस छोटा सा वीडियो है, स्किप मत करना। तो देखिए, सबसे पहला मैंने इनको इस तरह से पकड़ा है। भाई देखो, जब मैं वीडियो की स्क्रिप्ट लिख रहा था तो सोचा कैसे बताऊं, तो तरीका मिल गया। तरीका है कि पहले प्रेजेंट के लिए देख लो दोनों को, वर्तमान काल के लिए। तो देखो, वर्तमान काल के लिए, प्रेजेंट के लिए जो could है ना, वो फॉर्मल रिक्वेस्ट को बताता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूं? अब एक बात बताओ यार, आप ऐसा किस व्यक्ति से बोलोगे जिसको आप नहीं जानते हो? अजनबी से तो बोलोगे। अरे सीधी सी बात है, पिछले वीडियो में बताया था, फॉर्मल मतलब फॉर्मेलिटी, यानी जिसको हम नहीं जानते हैं, तो कोई अनजान व्यक्ति है, उससे हमारा कोई काम पड़ जाए, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूं, क्या मैं आपका पेन ले सकता हूं, क्या मैं कागज ले सकता हूं, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूं। अब ये बात प्रेजेंट में चल रही है तो हम could का इस्तेमाल करते हैं। तो हम इसकी अंग्रेजी बना देंगे, could I know your name, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूं। अब जो could है ना, इसके बारे में फेमस बात है, can का पास्ट है, can सकता है, सकती है, सकते हैं। Could सकता था, सकती थी, सकते थे। लेकिन आज हमें पता चला कि प्रेजेंट में भी यूज होता है। अगर हम किसी से कोई रिक्वेस्ट करें तो could I know your name, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूं, क्या आप मुझे ये पता बता सकते हो, एड्रेस बता सकते हो। तो सिंपल है, could you tell me this address. और मॉडल्स के बारे में एक बात तो सबको पता है कि मॉडल के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। जैसे could I know, तो नो फर्स्ट फॉर्म में जानना, could you tell, tell बताना फर्स्ट फॉर्म है। तो ये could का फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए प्रेजेंट में यूज होता है। अब would का प्रेजेंट में यूज देखते हैं, तो would प्रेजेंट में पोलाइट रिक्वेस्ट, विनम्र निवेदन।
ठीक है, हम किसी को जानते हो नहीं जानते हो, विनम्र निवेदन करें तो हम would का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा समझने की आवश्यकता है, इसने तो बोल दिया सकता है, सकती है, सकते हैं, लेकिन यहाँ पर देखो क्या आप चाय लेना पसंद करोगे। अब गागी को देख के आपके दिमाग में आएगा विल, क्योंकि बचपन से पढ़ा है कि जहां भी गागी के लगे वहां पे will shall लगा दो, लेकिन थोड़ा समझो will shall का यूज फ्यूचर में होता है। कोई चीज आज नहीं आज के बाद होगी, फ्यूचर में, भविष्य में होगी। क्या तुम जयपुर जाओगे? अब जयपुर वो अभी नहीं जा रहा, पूछ रहा है जाओगे क्या, मैं पांच दिन बाद जयपुर जाऊंगा या जाओगे, इस तरह की बातें करें। क्या तुम आ, शादी में चलोगे? अब शादी में पांच दिन बाद जाएगा, लेकिन प्रेजेंट में ही हम किसी से पूछें, वर्तमान काल है, प्रेजेंट में पूछें तो क्या आप चाय लेना पसंद करोगे, तो पांच दिन बाद की बात थोड़ी पूछ रहा है कि तो पांच दिन बाद चाय लेगा नहीं लेगा। अरे तेरे घर आया कोई गेस्ट है भाई तेरा, और तू पूछ रहा है कि भाई चाय लोगे क्या, तो ये प्रेजेंट की बात है। लहजा बोलने में गागी के भले ही आए, लेकिन बात प्रेजेंट की थोड़ा पकड़ने की आवश्यकता है। तो ये पोलाइट रिक्वेस्ट हो गया, आप निवेदन कर रहे हो लेकिन प्रेजेंट में, और लहजा आ रहा है गागी के, तो would का इस्तेमाल होगा। तो आप क्या लिखोगे, would you, आप आपकी अंग्रेजी क्या हो गई, तुम और आप यू, तो would you like to take tea, क्या आप चाय लेना पसंद करोगे, क्या आप मेरे साथ चलोगे, would you go with me. अब इसमें खास बात, जैसे देखो अभी तुम जा रहे हो और अभी उससे पूछ रहे हो तो would, लेकिन अगर ऐसी बात चल रही है कि यार मैं अगले सप्ताह जयपुर जाऊंगा, क्या तुम मेरे साथ चलोगे, अगर उस संदर्भ में कहा तो फिर विल आएगा, will you go with me, क्या तुम मेरे साथ जाओगे, अभी नहीं पांच दिन बाद। लेकिन यहां पर मुझे ऐसा आभास हो रहा है क्या आप मेरे साथ चलोगे, मतलब अभी की बात है, बस ये difference है। अगर पांच दिन बाद की बात है, चार दिन बाद, कल की बात है तो विल, लेकिन अभी अभी कह रहा है, भाव प्रेजेंट का है, तो फिर would आएगा पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए। Would you like to, would you mind my opening the window, जैसे आप खिड़की के पास, क्या आपको खिड़की खोलना बुरा लगेगा। Would you pass me salt please, क्या आप मुझे ये जो नमक है वो पास करोगे, है। Would you be my friend, क्या आप मेरे दोस्त बनोगे। Would you be, would you play with me, क्या आप मेरे साथ खेलोगे, इस तरह से। तो कहने का मतलब है कि ये प्रेजेंट और ये प्रेजेंट, भले यहाँ पे सकता है सकती आ रहा है, भले यहाँ पे गागी आ रहा है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, आपको पूरा क्लियर कर दिया। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे पास्ट के लिए। लेकिन पास्ट का बताने से पहले छोटी सी जानकारी हर वीडियो की शुरुआत में दी जाती है, क्या पता कोई नया लर्नर देख रहा हो, पुराने तो सुन सुन के पक गए होंगे। बात यह है कि यदि आपको Mahesh Guruji का अंदाज पसंद है, हमारे द्वारा पढ़ाई गई English grammar आपको समझ में आती है, लगता है कि सीख सकते हैं और आपको सारी English grammar या सारे कोर्सेज सीक्वेंस में चाहिए, तो ये चीज़ अवेलेबल है। आप प्ले स्टोर पर जाइए, Mahesh Guruji एप्लीकेशन है, ऐप है प्ले स्टोर पर, उसको डाउनलोड करना, रजिस्टर करना, पेड कोर्स में जाना, वहाँ पे आपको दो तीन कोर्स मिलेंगे। सबसे पहला कोर्स है English writing कोर्स, यानी अंग्रेजी लिखना कैसे सीखें। यदि आपको अंग्रेजी लिखना नहीं आता, सेंटेंस नहीं बनाना आता, तो हमने सीक्वेंस से सारी चीज़ सिखाई है, जरूरी grammar करवाई है और साथ में कंपोजिशन पार्ट जैसे लेटर राइटिंग, ऐसे राइटिंग वगैरह करवाएं। हर वीडियो के साथ पीडीएफ नोट्स भी है। दूसरा कोर्स है complete English grammar course basic to advance, सारी English grammar को सीक्वेंस में करवाया, उसमें भी पीडीएफ नोट्स है। और हाँ, इन कोर्सेज के वीडियो यूट्यूब पे नहीं है, अलग से तैयार किए हैं। अब चूंकि अलग से किए तो थोड़ी मेहनत लगी है, थोड़ी सी फीस है। आप चाहे तो इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं करना बिल्कुल मत करना। यूट्यूब पे पढ़ाता हूँ, फ्री पढ़ाता हूँ, दिल से पढ़ाता हूँ, सिखा के छोड़ूंगा। तो दूसरा देखते हैं, ये प्रेजेंट वाला हो गया, आप नोट वोट कर रहे हो तो कर लो फटाफट से। अगला है पास्ट के लिए। तो देखो पास्ट के लिए जो could है वो पास्ट एबिलिटी को बताता है। Can क्या बताता है? प्रेजेंट की क्षमता, मैं कुछ कर सकता हूं, आई कैन स्पीक English, है ना, I can swim, मैं तैर सकता हूं, I can sing, मैं गा सकता हूं, you can dance, तुम नाच सकते हो। कोई व्यक्ति कुछ कर सके प्रेजेंट में, उसके बाजुओं में दम है, या दिमाग, दिमाग की बात, I can solve this question. क्षमता दो तरह की होती है, शारीरिक और मानसिक। अब प्रेजेंट में कोई भी क्षमता है वो आप कर सकते हो तो Can का यूज करोगे, आप कुछ कर सकते हो। कर सकते थे, पास्ट में क्षमता थी, अब नहीं है, could का यूज होगा। सिंपल है। Could जो है वो Can का पास्ट है, ज्यादातर लर्नर को यही पता है। तो फेमस यूज ये आ गया। मैं बचपन में तेज दौड़ सकता था, बचपन में थी क्षमता, अब नहीं है, तो क्या लगा देंगे? Could. यदि मैं तेज दौड़ सकता हूं प्रेजेंट में तो आई कैन रन फास्ट, ठीक है, लेकिन दौड़ सकता था तो फिर आप क्या लगाओगे? I could run, देखो could आ गया, I could run fast in childhood, मैं बचपन में तेज दौड़ सकता था। मैं जो चाहता था वो नहीं कर सका, मैं जो चाहता था वो नहीं कर सका। यदि मलाल है यहाँ पे, मलाल मतलब पश्चाताप है, नहीं कर सका था या कर सका। अब सकता था से मत पकड़ो, सका ऐसा भी आ सकता है, सका था, तो आई could not do या कुडंट भी कर सकते हो, what I wanted, जो मैं चाहता था वो नहीं कर सका, ठीक है। मैं तेज दौड़ नहीं सका, I could not run fast, मैं तेज नहीं, मैं जैसे दो दिन पहले की बात है यार, मैं तेज नहीं, मैं तेज नहीं दौड़ सका था, I could not run fast, इस तरह से। तो सबसे फेमस यूज इसका यही है। अब would ये पास्ट हैबिट को बताता है, इसका भी ये पास्ट का मतलब पास्ट का यूज है। मैं बचपन में तेज दौड़ता था, अब नहीं, यानी हम बचपन में सॉरी पास्ट में कुछ करते थे, अब उसको नहीं करते। पास्ट की हैबिट थी, पास्ट में कोई आदत थी, कोई रूटीन था, मतलब कुछ ऐसा था कि मैं ये करता था, भले रोज नहीं, सात दिन में, लेकिन करता था, अब नहीं करता, तो would. मैं बचपन में तेज दौड़ता था, तो I would run fast in childhood. अब देखो, मैं बचपन में तेज दौड़ सकता था, could, तेज दौड़ता था, I would. मैं बचपन में खेलने जाया करता था, I would go to play, इस तरह से। रवि कॉलेज में क्रिकेट खेलता था, अब नहीं खेलता, तो Ravi would play cricket in college. तो कॉलेज में रवि क्रिकेट खेलता था, अब नहीं खेलता। बचपन में आप कुछ करते थे, जवानी में कुछ करते थे, अब नहीं करते, वुड का यूज होता है। और ता था ती थी बोलता है, ठीक है। हाँ, एक चीज और बता दूं बीच में, बहुत से लर्नर समझते हैं कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की पहचान है ता है ती है ते है, और पास्ट की है ता था ती थी ते थे। नहीं, था थी थे होता है, गया आया देखा। जो ता था ती थी है ना, जो आपको आपके टीचर कई बार गलत करवा देते हैं, हमारे उनका भी दोष नहीं है, वो यहाँ है, कुछ होता था, ता था ती थी वुड से यूज होता है, ठीक है। तो इसका ये पास्ट वाला यूज हो गया। अब जो हमारा कुड है वो तो सरेंडर हो गया, उसमें कुछ बचा ही नहीं। वुड का एक यूज और है, वुड का एक यूज और वो है कंडीशनल सेंटेंस में। यदि मैं कठिन परिश्रम करता तो पास हो जाता, ये होता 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 बोलते हैं ना, तो वुड से बोलता है वो। तो यदि मैं कठोर कठिन परिश्रम करता तो पास हो जाता। तो if if I worked hard I would pass. Conditional sentence, conditional तीन होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड। ये सेकंड वाला है, यानी पास्ट में हम कुछ ऐसे पश्चाताप करें कि ये करता तो ये हो जाता, ऐसी कोई विश करें, तो उसमें दो स्ट्रक्चर बनते हैं। इफ वाला जो क्लॉज है उसमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस आता है और दूसरे वाले में सब्जेक्ट के साथ वुड आता है, वुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। यदि मैं आगरा जाता तो ताजमहल देखता। इफ आई, अब बताओ क्या आएगा, went, past indefinite tense. If I went to Agra, अब क्या लगा दे, I would see Taj Mahal, I would see the Taj Mahal. एक और उसको मैं बता नहीं रहा, वो बहुत रेयर यूज होता है। जैसे कि हम डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में बदलते हैं तो विल का वुड चेंज होता है। तो ये फ्यूचर का, जैसे नहीं पास्ट का जो फ्यूचर है उसमें हम वुड का इस्तेमाल करते हैं। चलो देख लो एग्जाम्पल। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा Ravi said, Ravi said to me I will help you. अब देखो यहाँ पे तो सैड है, रवि ने मुझसे कहा था मैं तुम्हारी मदद करूंगा। तो ये बात कब कही थी, पास्ट में। रवि ने कहा था, कब कहा था, सैड आ रहा है तो मतलब पास्ट में कहा था, दस दिन पहले कहा होगा या एक महीने पहले कहा होता, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, ठीक है। उस समय ये लहजा था मैं तुम्हारी मदद करूंगा। जब मैं इसको चेंज करूंगा तो क्या होगा, रवि टोल्ड मी दैट। अब आई को चेंज करेंगे रवि से तो ही आएगा, ठीक है, और विल का वुड चेंज होगा। देखो ये वुड का यूज आ गया, विल का वुड होगा, कैन का कुड होता है, इज एम आर वाज और बदलते हैं, ठीक है। He would help me, यू चेंज होगा, मी से तो मी आएगा। तो देखो रवि ने मुझे बताया था, रवि ने मुझे बताया कि वह मेरी मदद करेगा, अब भी गागी के बोलेगा, लेकिन ये पास्ट की बात है, पास्ट का फ्यूचर हो गया, ठीक है, तो ये वुड चेंज हो गया, ठीक है, इस तरह से। तो ये इसके कुल वुड के सारे यूज हो गए, अब कुछ नहीं बचा। सरल से सरल शब्दों में बताने की कोशिश की बिना किसी कंफ्यूजन के, जो भी इसके सबसे अच्छे यूज हैं, ज़्यादातर यूज है, सब के सब इस वीडियो में कवर हो गए, ठीक है। तो बस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी आपके नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ, तब तक के लिए बाय।